ये देखिए मैंने यहाँ पर सत्ताईस फंदे लिए हैं, चौबीस फंदे बारह के मल्टीपल से लिए हैं, यानी कि दो बार बारह बारह फंदे लिए हैं तो चौबीस फंदे हो गए। एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए पच्चीस फंदे और दो फंदे स्टिच के लिए सत्ताईस फंदे नीचे से बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ निकाल ली हैं। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो बारह बारह के मल्टीपल से फंदे लेंगे, प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। पहली रो है सीधी साइड, एज स्लिप करेंगे, धागा आगे रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, फिर दो बार एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे वन, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे उल्टे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुना, दो बार एक फंदा सीधा जाई डाली, एक दो, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे बनाए। ये हमारा बारह फंदों का pattern है। देखिए दो चार छः आठ दस बारह। फिर से इस pattern को रिपीट करेंगे तो देखिए तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो बार एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे वन, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे, एक दो। तो यहाँ से यहाँ तक हमारे दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा एस्टिस सीधा बुनेंगे। तो पहली रो कंप्लीट हो गई है। दूसरी रो रॉन्ग साइड, इस रो में हर बार सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, जाली वाले फंदे उल्टे बनाएंगे। एस्टिस स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, धागा आगे अब सात फंदे उल्टे, एक दो, जाली वाला फंदा उल्टा बुनेंगे, तीन चार पाँच छः सात, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे सीधे बुने, सात फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। फिर से pattern को रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, सात फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, दो फंदे सीधे, एक दो, लास्ट में एक फंदा सीधा, स्टिच उल्टा।
तीसरी रो है, सीधी साइड है। एस स्लिप करेंगे, धागा आगे रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, फिर एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा, लास्ट में एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बुनेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी row wrong side, ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, नौ फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। फिर से pattern को रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, एक फंदा सीधा, लास्ट में एक फंदा सीधा, स्टिच उल्टा। पांचवी रो सीधी साइड, स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा। अब देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बुना, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा जाई डाली, फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा जाई डाली, एक फंदा सीधा जाई डाली, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से धागा आगे, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, सेंटर का एक फंदा सीधा, फिर जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा, फिर जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा, लास्ट में एक फंदा उल्टा एज सीधा बुनेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो है रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, ग्यारह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, ग्यारह फंदे उल्टे। फिर से इस pattern को रिपीट करेंगे। तो देखिए एक फंदा सीधा, ग्यारह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। लास्ट में एक फंदा सीधा, एज स्टिच उल्टा। तो देखिए छठी रो कंप्लीट हो गई है और हमारा pattern भी कंप्लीट हो गया है। तो फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए first row right side, as stitch slip करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, फिर एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे वन, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे, एक, दो। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे।
तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, फिर दो बार एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे वन, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे, एक, दो, लास्ट में एक फंदा उल्टा, ऐसे सीधा बुनेंगे। तो देखिए फिर से हमारा pattern फर्स्ट रॉ से स्टार्ट हो गया है। तो आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है। तो ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू सिक्स रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये pattern बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ जैकेट में, लेडीज़ शर्ट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के स्वेटर में। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे वीडियोस और पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नए नए pattern लेकर। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।